आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। करते हैं वीडियो को। आज हम इस वीडियो में नेशनल व इंटरनेशनल करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। मई 2020 में मनरेगा योजना के तहत देश के ग्रामीण भागों में रोजगार सृजन के लिए कितने करोड़ रुपए जो है वो आवंटित किए जाएंगे? तो ऑप्शन देखिए, दस हज़ार करोड़, बीस हज़ार करोड़, तीस हज़ार करोड़, चालीस हज़ार करोड़। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चालीस हज़ार करोड़। दोस्तों क्या है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सत्रह मई 2020 को, दोस्तों ध्यान में रखिएगा डेट, सत्रह मई 2020 को आत्मनिर्भर भारत पैकेज की पांचवी और अंतिम किस्त का अनावरण किया, जिसके तहत उन्होंने मनरेगा योजना के तहत देश में ग्रामीण भागों में रोजगार के विस्तार हेतु चालीस हज़ार करोड़ रुपए की राशि जो है आवंटित की है। ध्यान में रखिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सशस्त्र बल दिवस 2020 कब मनाया गया? ऑप्शन देखिए चौदह मई, पंद्रह मई, सोलह मई, सत्रह मई। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सोलह मई। दोस्तों सशस्त्र बल दिवस जो है वो मई के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। ध्यान में रखिएगा थर्ड शनिवार को मई के सशस्त्र बल दिवस मनाया जाता है। और ये कब मनाया गया पहली बार? तो अमेरिका के राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन द्वारा ये पहली बार मनाया गया था। ध्यान में रखिएगा किसके द्वारा, हैरी एस ट्रूमैन द्वारा ये पहली बार ये दिवस मनाया गया था। और इसका अवकाश की घोषणा कब की गई? तो ध्यान में रखिएगा उन्नीस सौ उनचास में इसकी प्रथम बार अवकाश की घोषणा की गई। और सशस्त्र सेना दिवस जो है वो अमेरिका की सेना की सभी छः शाखाओं की संयुक्त उत्सव है जिसको ये मनाया जाता है। ध्यान में रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं की एक टीम ने Earth and Planetary Science Letters में ऑनलाइन प्रकाशित एक अध्ययन में पाहनो, दोस्तों ध्यान में रखिएगा, पाहनो को पृथ्वी का सबसे बड़ा और सबसे गर्म ढाल ज्वालामुखी घोषित किया है? ऑप्शन देखिए, ए होनोलुलु का चैमनेट विश्वविद्यालय, option B Brigham Young University, option C Dayton विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी मनोवा में हवाई विश्वविद्यालय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मनोवा में हवाई विश्वविद्यालय। दोस्तों मनोवा में हवाई विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं की एक टीम ने Earth and Planetary Science Letters में ऑनलाइन प्रकाशित एक अध्ययन में पाहनों को पृथ्वी का सबसे बड़ा और सबसे गर्म ढाल वाला ज्वालामुखी घोषित किया है। और दोस्तों इसके पहले कौन था? तो इसके पहले जो है वो हवाई द्वीप में स्थित मोना लावा, मोना लोआ, सॉरी दोस्तों मोना लोआ जो है वो काफ़ी लंबे समय तक दुनिया का सबसे बड़ा ढाल वाला ज्वालामुखी बना रहा। अब देखिए दोस्तों ढाल वाला ज्वालामुखी किसे कहते हैं? तो देखिए स्क्रीन पे आपके सामने ये दिख रहा होगा। तो देखिए दोस्तों, ढाल ज्वालामुखी जिसे हम सील्ड ज्वालामुखी भी कहते हैं, और इनका निर्माण जो होता है वो तरल लावा के प्रवाह द्वारा होता है और देखने में ये योद्धा की जो ढाल होती है उसी प्रकार से देखने में लगता है तथा इनका आकार जो है बहुत बड़ा और हाइट जो होती है इनकी कम होती है। तो ध्यान में रखिएगा, अभी पृथ्वी का हाल ही में सबसे बड़ा और सबसे गर्म ढाल वाला ज्वालामुखी किसे घोषित किया है, तो वो पहानों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है विश्व उच्च रक्तचाप दिवस डब्ल्यू एच डी यानी कि वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे 2020 का विषय क्या है, यानी कि 2020 की इसकी थीम क्या रही। ऑप्शन देखिए, अपने नंबर जानिए, अपने रक्तचाप को जांचें, इसे नियंत्रित करें, लंबे समय तक जीवित रहें, उच्च रक्तचाप की जागरूकता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अपने नंबर जानिए। ध्यान में रखिएगा, वर्ल्ड हाइपरटेंशन 2020 की जो थीम है अपने नंबर जानिए, ये इसकी थीम है। बात करते हैं कि वर्ल्ड हाइपरटेंशन यानी कि विश्व उच्च रक्तचाप दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है, ध्यान में रखिएगा, 17 मई को। और इसकी शुरुआत कब की गई, तो इसकी शुरुआत की गई रही 2005 में। 2005 में वर्ल्ड हाइपरटेंशन लीग द्वारा रक्तचाप और उसकी चुनौतियों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए इसको शुरू किया गया था। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, आगामी परीक्षा में पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 2020 की इसकी थीम क्या थी और ये दिवस कब मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, किस राज्य ने अपनी तरह की पहली पहल में राज्य से गुजरने वाले प्रवासी मजदूरों के लिए चरण पादुका अभियान शुरू किया है? ऑप्शन देखिए, बिहार, मध्य प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, मध्य प्रदेश राज्य ने ये इस पहल की शुरुआत की और इस अभियान के तहत नंगे पैर जाने वाले प्रवासी मजदूरों को उनके दर्द को कम करने के लिए जूते और चप्पल प्रदान किए गए। और इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश के किस जिले से की गई, तो ध्यान में रखिएगा इंदौर जिले से इसकी शुरुआत की गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 का विषय क्या है? ऑप्शन देखिए, नई चुनौतियां और नई प्रेरणाएं। Option B, museum for equality, diversity and inclusion. Option C, hyper connected museum, नए दृष्टिकोण। ऑप्शन डी, नया प्रकाशन, संग्रहालय और प्रतियोगिता इतिहास। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B, museum for equality, diversity and inclusion. दोस्तों ये अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 की थीम है। बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान में रखिएगा 18 मई को इस दिवस को मनाया जाता है। और संग्रहालयों के सांस्कृतिक महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ध्यान में रखिएगा कब मनाया जाता है, 18 मई को मनाया जाता है। और 2020 की इसकी थीम क्या थी, museum for equality, diversity and inclusion. और दोस्तों इसको 1977 में इसकी शुरुआत की गई और तब से आज तक हर साल ये प्रतिवर्ष 18 मई को मनाया जाता है। कौन सा दिवस? अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ग्यारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? ऑप्शन देखिए, असम, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र। ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अब बात करते हैं कि महिला चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा। तो आइए देखिए, ये आपके सामने स्क्रीन पे है। तो यहाँ देखिए, ग्यारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 की मेज़बानी उत्तर प्रदेश राज्य करेगा। यहाँ पे देखिए ये सीनियर पुरुष चैंपियनशिप है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। और इसकी मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा 2021 में? महाराष्ट्र। और बात करते हैं कि ग्यारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप व इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? तो हरियाणा करेगा। ध्यान में रखिएगा, सब जूनियर और जूनियर की हरियाणा करेगा मेज़बानी 2021 में। उत्तर प्रदेश सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप की मेज़बानी करेगा और महाराष्ट्र पुरुष चैंपियनशिप हॉकी की मेज़बानी करेगा। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मई 2020 में किस देश को डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के लिए चुना गया है? ऑप्शन देखिए, भारत, बोत्सवाना, कोलंबिया और एक दो तीन सभी। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों एक दो तीन, ये सभी विकल्प सही हैं। तो आइए इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देखते हैं। तो ये देखिए आपकी स्क्रीन में, देखिए भारत 19 मई 2020 को डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के लिए चुना गया है। और उसके साथ ही कौन-कौन से देश हैं देखिए, Botswana, Colombia, Ghana, Guinea Bissau, Madagascar, Oman, Korea गणराज्य, रूस और यूके कार्यकारी बोर्ड के लिए चुने गए अन्य राष्ट्र हैं। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों। और कार्यकारी बोर्ड के मुख्य कार्य क्या होता है? तो स्वास्थ्य सभा के निर्णयों और नीतियों को प्रभावी बनाना, इसे सलाह देना और इसके कार्य को सुविधाजनक बनाना। तो ध्यान में रखिएगा, ये इससे संबंधित कुछ पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ऑप्शन में इसके अलावा भी कुछ दे सकता है आपके सामने तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, विश्व मधुमक्खी दिवस 2020 का विषय क्या है? ऑप्शन देखिए, bee engaged, help the bee and sustaining, protection of bee save, save the bee. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number A, bee engaged. दोस्तों यूएनओ राष्ट्र के अनुसार विश्व मधुमक्खी दिवस 2020 की ये थीम है बी एंगेज्ड। बात करते हैं 2019 की थीम क्या है, तो ये जो थीम है सेव द बी, ये 2019 की इसकी थीम है, यानी 2019 का ये विषय रहा विश्व मधुमक्खी दिवस का। अब विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो देखिए हर साल 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस मनाया जाता है। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व माप विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन देखिए 18 मई, 19 मई, 20 मई, 21 मई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 20 मई। ध्यान में रखिएगा दोस्तों, 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस और विश्व माप विज्ञान दिवस मनाया जाता है। बात करते हैं कि इसकी थीम क्या है 2020 में, तो ध्यान में रखिएगा वैश्विक व्यापार के लिए मापन। ध्यान में रखिएगा क्या है, वैश्विक व्यापार के लिए मापन, ये इसकी थीम है 2020 के लिए, 2020 की। और ये दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 मई को मनाया जाता है। अब देखिए दोस्तों, पहली बार ये कब मनाया गया? तो पहली बार मनाया गया 20 मई 1875 को पेरिस में। क्या हुआ था, मीटर कन्वेंस नामक अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर करने की वर्षगांठ में इसको हर साल मनाया जाता है। कब? 20 मई को। ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जिसके द्वारा वजन और माप का अंतर्राष्ट्रीय ब्यूरो यानी कि BIPM बनाया गया था और उसी के तहत इस दिवस की स्थापना की गई थी। तो उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। तो इसकी थीम भी याद रखिएगा, वैश्विक व्यापार के लिए मापन, और ये दिवस 20 मई को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, मई 2020 में किसने इंडियन स्टील एसोसिएशन ISA के अध्यक्ष का पदभार संभाला है? ऑप्शन देखिए, अनिल कुमार चौधरी, दिलीप ओमान, टीवी नरेंद्रन, नलिन सिंघल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B Dilip Oman. ध्यान में रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, आगामी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो दिलीप ओमान को इंडियन स्टील एसोसिएशन का अध्यक्ष अभी बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, कोरोना वायरस महामारी के बीच संयुक्त राष्ट्र में भारत के नए स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शन देखिए, टी एस त्रिमूर्ति, सैयद अकबरुद्दीन, विजय केशव गोखले, हर्षवर्धन श्रृंखला। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number A T S Tirumurti. दोस्तों यह पहले न्यू दिल्ली में विदेश मंत्रालय के मुख्यालय में आर्थिक संबंधों के सचिव रहे और अभी वर्तमान में इन्हें जो है संयुक्त राष्ट्र में भारत के नए स्थायी प्रतिनिधित्व के रूप में पदभार ग्रहण किया है। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, टी एस त्रिमूर्ति इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य की प्रत्येक ग्राम पंचायत में श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया है? ऑप्शन देखिए, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number D Madhya Pradesh. दोस्तों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राज्य के प्रत्येक ग्राम पंचायत में श्रम सिद्धि अभियान की शुरुआत की है और श्रम सिद्धि अभियान के तहत जॉब कार्ड ना होने वाले ग्रामीण क्षेत्रों के मजदूरों को काम प्रदान किया जाएगा, ध्यान में रखिएगा। और जो अकुशल मजदूरों को मनरेगा के तहत काम दिया जाएगा और जो भी कुशल मजदूर हैं उनकी दक्षता के अनुसार ही उनको काम मुहैया कराया जाएगा। तो ध्यान में रखिएगा, श्रम सिद्धि अभियान की शुरुआत कहाँ हुई? तो वह मध्य प्रदेश में, और शिवराज सिंह चौहान जो है यहाँ के सीएम हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
निम्न में से किसके द्वारा विकसित एक टीकों को अब पुणे के नायडू अस्पताल में आयुर्वेदिक सूत्र के साथ कोविड नाइन्टीन रोगियों पर परीक्षण किया जा रहा है? ऑप्शन देखिए, Panacea Biotec, Serum Institute, Cadila health care और शांता बायोटेनिक्स। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B, Serum Institute. दोस्तों सीरम इंस्टीट्यूट द्वारा पुणे के नायडू अस्पताल में आयुर्वेदिक सूत्र के साथ कोविड नाइन्टीन के रोगों के लिए जो है वो परीक्षण किया जा रहा है और इसे अमेरिकी बायोटेक्नोलॉजी कंपनी कोडेनिक्स के मदद से विकसित किया गया है। ध्यान में रखिएगा दोस्तों। और सीरम कंपनी जो है वो पुनः बीसीजी की वैक्सीन का थर्ड परीक्षण भी कर रही है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number C, Serum Institute. ध्यान में रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन देखिए, तेईस मई, चौबीस मई, पच्चीस मई, छब्बीस मई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस मई को अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दुनिया भर में उन बच्चों को याद करने के लिए मनाया जाता है जो लापता हो जाते हैं। अब देखिए दोस्तों इसकी हिस्ट्री क्या है, तो 25 मई 1979 की बात है। न्यूयॉर्क शहर से एक छः वर्षीय बालक इतन पॉट्स के लापता होने के कारण इस तारीख को चुना गया कि 25 मई को ही हर साल अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस मनाया जाएगा। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों। और 25 मई को एक और दिवस मनाया जाता है, उसको भी ध्यान रखिएगा, विश्व थायराइड दिवस। कौन सा दिवस दोस्तों? ध्यान में रखिएगा, विश्व थायराइड दिवस, ये भी मनाया जाता है कब? 25 मई को। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन है, मई 2020 में प्रतिष्ठित inventor of the year award किसे मिला है? ऑप्शन देखिए, प्रणब बर्धन, कौशिक बसु, राजीव जोशी, आलोक भार्गव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C, Rajiv Joshi. आइए दोस्तों इससे संबंधित कुछ और जानकारी देखते हैं। तो देखिए, राजीव जोशी, भारतीय अमेरिकी आविष्कारक राजीव जोशी ने प्रतिष्ठित इन्वेंटर ऑफ द ईयर पुरस्कार जीता है और इन्हें इलेक्ट्रॉनिक उद्योग को आगे बढ़ाने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता क्षमताओं को बेहतर बनाने में उनके अग्रणी कार्य की मान्यता के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। और डॉक्टर जोशी जो अमेरिका में 250 से अधिक पेटेंट आविष्कार के साथ एक मास्टर आविष्कारक हैं और न्यूयॉर्क में IBM Thomas Watson research centre में काम करते हैं। तो दोस्तों ध्यान में रखिएगा, ये पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों मिलते हैं करंट अफेयर के नेक्स्ट भाग में जल्दी ही। फिलहाल के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।